इसमें कोई कहने वाली बात नहीं है कि आपको कड़ी मेहनत करनी चाहिए। इसमें कोई कहने वाली बात नहीं है कि आप वहाँ नहीं जा सकते। इसमें कोई कहने वाली बात नहीं है कि वह चाय पिएगी। इसमें कोई कहने वाली बात नहीं है कि वह सुंदर दिखती है। इसमें कोई कहने वाली बात नहीं है कि आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो। गाइज ऐसे सेंटेंसेस आप डेली लाइफ में यूज करते हो। तो इस टाइप के जो सेंटेंसेस है गाइज, इसे इंग्लिश में कैसे बोला जाता है आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों आपको समझना होगा स्ट्रक्चर। तो सबसे पहले आपको यूज करना है it goes without saying that and then लगा देना है सेंटेंस। अब सेंटेंस दोस्तों आपका कैसा होगा, सेंटेंस आपका कैसा भी हो सकता है, जैसा आपका सेंटेंस होगा उस टाइप से आप ट्रांसलेट करोगे। क्लियर? समझ लेते हैं एग्जाम्पल से। इसमें कोई कहने वाली बात नहीं है कि आपको कड़ी मेहनत करनी चाहिए। तो सबसे पहले गाइज अकॉर्डिंग टू रूल आपको यूज करना है it goes without saying that and then लगाना है सेंटेंस। सेंटेंस आपका क्या है? सेंटेंस है आपको कड़ी मेहनत करनी चाहिए। तो ये सेंटेंस गाइज आप किसी को एडवाइस दे रहे हो तो इसका स्ट्रक्चर हो जाता है subject plus should plus verb की first form and then object. तो आपको कड़ी मेहनत करनी चाहिए, इसका इंग्लिश बनेगा यू शुड वर्क हार्ड। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों it goes without saying that you should work hard. Clear? अगला एग्जाम्पल है इसमें कोई कहने वाली बात नहीं है कि आप वहां नहीं जा सकते। तो सबसे पहले आपको यूज करना है according to rule it goes without saying that and then आपको यूज करना है सेंटेंस। सेंटेंस है आप वहां नहीं जा सकते। ये सेंटेंस है दोस्तों आपका मॉडल का। तो इसका स्ट्रक्चर हो जाता है guys subject plus can not. Can not यहाँ पे क्यों लगेगा? क्योंकि दोस्तों ये सेंटेंस आपका नेगेटिव का एंड then लगाना है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। तो इसका इंग्लिश बनेगा यू कांट गो देयर। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों it goes without saying that you can't go there. It means इसमें कोई कहने वाली बात नहीं है कि आप वहां नहीं जा सकते। क्लियर? अगला एग्जाम्पल है इसमें कोई कहने वाली बात नहीं है कि वह चाय पिएगी। तो सबसे पहले दोस्तों आपको यूज करना है it goes without saying that and then लगाना है सेंटेंस। सेंटेंस है वह चाय पिएगी। तो ये सेंटेंस दोस्तों आपका कैसा है? ये सेंटेंस है आपका फ्यूचर इंडेफिनिट का, और फ्यूचर इंडेफिनिट का आपका रूल हो जाता है subject plus will plus verb की first form and then object. तो इसका इंग्लिश बनेगा she will take tea. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों it goes without saying that she will take tea. It means इसमें कोई कहने वाली बात नहीं है कि वह चाय पिएगी।
क्लियर? अगला एग्जाम्पल है, इसमें कोई कहने वाली बात नहीं है कि वह सुंदर दिखती है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको यूज करना है it goes without saying that and then लगाना है सेंटेंस। सेंटेंस है दोस्तों वह सुंदर दिखती है। तो ये सेंटेंस है गाइस आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट का। तो प्रेजेंट इंडेफिनिट का आपका स्ट्रक्चर होता है सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म या वर्ब की fifth form and then object. तो वह सुंदर दिखती है, इसका इंग्लिश बनेगा she looks beautiful. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों it goes without saying that she looks beautiful. It means इसमें कोई कहने वाली बात नहीं है कि वह सुंदर दिखती है। क्लियर? अगला एग्जाम्पल है, इसमें कोई कहने वाली बात नहीं है कि आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो। तो सबसे पहले दोस्तों आपको यूज करना है it goes without saying that and then लगाना है सेंटेंस। सेंटेंस है आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो। तो ये सेंटेंस गाइस आपका कैसा है? ये सेंटेंस है प्रेजेंट इंडेफिनिट का, और प्रेजेंट इंडेफिनिट का आपका स्ट्रक्चर होता है सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म या वर्ब की fifth form and then object. तो इसका इंग्लिश बनेगा यू टीच वेरी वेल। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों it goes without saying that you teach very well. It means इसमें कोई कहने वाली बात नहीं है कि आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो। क्लियर गाइज? ऐसे सेंटेंसेस भी आप डेली लाइफ में यूज करते हो, जैसे आज भी वह मुझसे नाराज है, आज भी वह वहां जाता है, आज भी वह उससे मिलता है, आज भी वह आपसे बात करती है, आज भी मैं वहां जाना चाहती हूँ। ऐसे सेंटेंसेस भी आप डेली लाइफ में यूज करते हो। तो इस टाइप के जब सिचुएशन आ जाए दोस्तों तब आप इसे इंग्लिश में कैसे बोलोगे, तो समझ लेते हैं सबसे पहले इसका स्ट्रक्चर। सबसे पहले गाइस आपको यूज करना है even today and then लगाना है सेंटेंस। सेंटेंस आपका कैसा भी हो सकता है, जैसा आपका सेंटेंस होगा उस टाइप से आप ट्रांसलेट करोगे। क्लियर? समझते हैं एग्जाम्पल से। आज भी वह मुझसे नाराज है। गाइस सबसे पहले आपको यूज क्या करना है, आपको यूज करना है even today and then लगाना है सेंटेंस। सेंटेंस है वह मुझसे नाराज है। तो ये सेंटेंस है गाइस आपका प्रेजेंट स्टेट ऑफ बीइंग, और प्रेजेंट स्टेट ऑफ बीइंग का आपका स्ट्रक्चर हो जाता है subject plus is am are plus state of being. तो वह मुझसे नाराज है, इसका इंग्लिश बनेगा he is angry with me. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों even today he is angry with me. It means आज भी वह मुझसे नाराज है। क्लियर? अगला एग्जाम्पल है आज भी वह वहां जाता है। तो सबसे पहले लगाना है according to structure even today and then लगाना है सेंटेंस, वह वहां जाता है। तो ये सेंटेंस है दोस्तों आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट का, और प्रेजेंट इंडेफिनिट का आपका स्ट्रक्चर हो जाता है सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म या वर्ब की fifth form and then object. तो इसका इंग्लिश बनेगा ही गोज देयर। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया guys, even today he goes there. It means आज भी वह वहां जाता है। क्लियर। अगला एग्जाम्पल है आज भी वह उससे मिलता है। तो सबसे पहले यूज करना है according to structure even today and then लगाना है सेंटेंस। सेंटेंस है वह उससे मिलता है, यह भी सेंटेंस है प्रेजेंट इंडेफिनिट का। तो इसका इंग्लिश बनेगा ही मीट्स हर। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया guys, even today he meets her. It means आज भी वह उससे मिलता है। क्लियर। अगला एग्जाम्पल है आज भी वह आपसे बात करती है। तो सबसे पहले यूज करना है according to rule even today and then लगाना है सेंटेंस। सेंटेंस है वह आपसे बात करती है, यह भी सेंटेंस है दोस्तों प्रेजेंट इंडेफिनिट का। तो इसका इंग्लिश बनेगा शी टॉक्स टू यू। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों even today she talks to you. It means आज भी वह आपसे बात करती है। क्लियर। अगला एग्जाम्पल है आज भी मैं वहां जाना चाहती हूँ। तो सबसे पहले यूज करना है इवन टुडे एंड देन लगाना है सेंटेंस। सेंटेंस है मैं वहां जाना चाहती हूँ। तो इसका इंग्लिश बनेगा I want to go there. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों even today I want to go there. तो बस गाइस आज के लिए इतना ही, मिलते हूँ नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आपको वीडियो समझ में आया होगा। तो आप even today and it goes without saying that से एक एक सेंटेंस कमेंट सेक्शन में बनाकर जरूर लिखें। So if you like this video please subscribe this channel and press the bell icon. Thank you guys.